नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी लोगों का। अचानक से अगर मीठा खाने का मन करे तो ये रेसिपी आप लोगों के लिए। यहाँ कुछ ब्रेड लिए हैं, ब्रेड को बीच में से इस प्रकार से कट कर लेना है। ये देखिए, जितना आपको बनाना है उतने ब्रेड ले लीजिए और उनको बीच में से कट कर लेना है। तवा रख के उसका गैस का फ्लेम लो रखना है। उस पर हम सिर्फ दो चम्मच घी डालेंगे, देसी घी, और ब्रेड को इस प्रकार से सेक लेते हैं। पलट पलट के सेकना है दोनों तरफ से। आप यहाँ इनको डीप फ्राई भी कर सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। इतना ज़बरदस्त मीठा बनके तैयार होगा और वो भी मेहनत कुछ नहीं करनी है हमें, बस हमें इनको सेकना है। उसके बाद में बहुत जल्दी झटपट से बनके तैयार हो जाता है, खाने में बहुत लाजवाब लगता है। एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना। तो मैं सारे ब्रेड के पीसों को इस प्रकार से सेक के रख लेती हूँ। ब्रेडों को यहाँ हमें अच्छी तरह सेकना है, इस प्रकार से आप देख पा रहे होंगे। तो अभी हम नेक्स्ट रबड़ी तैयार कर लेते हैं। यहाँ मैं इंस्टेंट रबड़ी बनाऊंगी, यानी कि झटपट से बनने वाली रबड़ी बनाऊंगी बिना गैस चलाए। एक कप दूध लिया है, आधा कप यहाँ पे मैं कंडेंस मिल्क यूज़ करूँगी। अब सभी के पास कंडेंस मिल्क नहीं होता है, तो करना क्या है, एक कप दूध में चार चम्मच मिल्क पाउडर को मिक्स करना है और स्वाद अनुसार मीठा लेना है। जितने भी आप ब्रेड बना रहे हैं उसी हिसाब से आप मीठा यानी कि चीनी उसमें यूज़ करो। उसको अच्छे से मिक्स करना है। जैसे मैं कंडेंस मिल्क को मिल्क में मिक्स कर रही हूँ, उसी प्रकार से हमें चीनी और मिल्क पाउडर को मिक्स करना है मिल्क में, दूध में। यहाँ कुछ केसर के धागे लिए हैं, उनको पहले ही मैंने थोड़े से हल्के से गुनगुने दूध में भिगो कर रख दिया था, ये ऑप्शनल है। एक चम्मच हम यहाँ पे इलायची का पाउडर लेंगे दरदरा सा, और मैं एक बड़ा चम्मच ही छोटे छोटे कटे हुए पिस्ते ले रही हूँ। ये ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। तो जो हमने ब्रेड सेक के रखी हैं उनको इस प्रकार से रख देते हैं। सार, सारी ब्रेडों को एक साथ रख लेते हैं एक प्लेट में, और जो हमने रबड़ी तैयार की है वो रबड़ी को सारी ब्रेड के ऊपर फैला देते हैं। हमें थोड़ी देर के लिए इनको ऐसे ही छोड़ना होगा। आप इनको फ्रिज में रख दीजिए एक घंटे के लिए, दो घंटे के लिए, सेट होने के लिए। तो इतना ज़बरदस्त shahi tukda बन के तैयार होगा, आप बार बार बना के खाओगे। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो एक बार लाइक करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी करना। मैं झटपट से बनने वाली वीडियो आपके साथ शेयर करती हूँ, आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना। बहुत जल्दी बन जाती है और बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में। आप इसके ऊपर कुछ भी डेकोरेट कर सकते हैं, इस प्रकार चेरी और पिस्ते या फिर काजू, जो आपकी मर्जी है। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।